हेलो और वेलकम टू ओल एट स्पोर्ट स्टॉक सबसे पहले हैपी संडे लेकिन आपको बता दे कि पिछले एक हपते से सौरफ गाउगुली बना विराज कूली की जो ख़वर है वो खतम ही नहीं हो रही थी और कल रात को एक इंफरमेशन आई कल रात को सौरफ गाउगुली गुरगाओं में थे और उन्होंने एक इंटेव्यू दिया बहुत छोटा सा इक बाइट दिया था जिसमें उन्होंने विराज कोली के बारे में बड़ा बयान दे दिया उनसे पूछा गया कि विराज कोली आपको कैसे लगते हैं तो उन्होंने का कि विराज कोली का विराट कोली बल्कि ग्राउंड के बारे में हो सकता है कि उनका कहना था कि थोड़ा सा जो है वो ओर एग्रेशन है लेकिन फिर भी तारीफ कि उन्होंने कि विराट कोली का एटिटीड उनको पसंद है अगर सारी चीजें इसी तरीके से चलती रहे तो टीम इंडिया सिर्फ अपने क्रिकेट पर फोकस करेगी और यह विवाद जल से जल खतम हो जाए और जल से जल खतम होगी तभी तो भारतिय चीम जो है वो T20 वर्ल कप 2022 की तैयारी में लगेगी और आने वाले समय में बड़े बड़े टॉर्नमेंट से बड़े बड़े देशों के खिलाब आपको मकाबला खेलना है लेकिन सौरप गांगुली ऐसा लगता है कि मामले को सुलजाने की कोशिश करें बड़े मैच्च और कैप्टन रहें बड़े मैच्च और मैन मैनेजमेंट स्किल वाले इंसान है और हो यह जो विवाद है वो जल से जल खतम हो जाएगा